तो देखो ITR एक्सटेंशन से रिलेटेड एक अपडेट आया है। काफी लोगों को उम्मीदें हैं कि ITR की जो ड्यू डेट है, जो कि आज 31 जुलाई को है, वो एक्सटेंड होने वाली है। क्यों ना हो, उम्मीदें भी होनी जरूरी है। देखो, क्योंकि सरकार हमसे पांच हजार रुपए की पेनल्टी ले लेती है अगर ITR filing में डिले होता है। तो आज हम उसी पर डिस्कशन करने वाले हैं कि क्या अपडेट ITR एक्सटेंशन से रिलेटेड आया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखो, ये इस तरह से एक एडवाइजरी शेयर की जा रही है कि आपकी जो ITR की एक्सटेंशन की डेट है वो 31 अगस्त हो चुकी है। तो ये जो एडवाइजरी है ना, सबसे पहले तो ये ना फेक एडवाइजरी है, ठीक है। क्यों भाई? क्योंकि ये सिंपल देख लो आप, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री ने दिया हुआ है। क्यों इशू करेगी income इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री हमारी ITR एक्सटेंशन की? फाइनेंस मिनिस्ट्री का काम है। क्यों हम ये, मतलब ये तो सिंपल सिंपल दिख रहा है सीधा सीधा कि ये फेक है, तो आप इन चक्करों में मत पड़ना। दूसरा, आप ये देख सकते हैं कि जो पीआईबी है उन्होंने भी आपको बता दिया है कि पीआईबी ने कि भाई आपकी जो ये एडवाइजरी जो जारी की गई है वो एक्सटेंशन से रिलेटेड नहीं है, ये एक फेक न्यूज़ है, इस पे आप रिलाई ना करें। दूसरा, आपको अगर लगता है कि आपकी जो ITR की ड्यू डेट है वो एक्सटेंड होने वाली है, तो अभी सीबीडीटी जो चेयरमैन है उन्होंने भी बोला था रिसेंट में कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है कि आपकी जो ITR की जो ड्यू डेट है वो एक्सटेंशन में नहीं आएगी। आप ये उम्मीदें रखना छोड़ दो। तो देखो, अगर आपने अभी तक अपनी ITR फाइल नहीं करी और एक्सटेंशन भी आने का अभी कोई चांस नहीं लग रहा है, तो इससे लॉस क्या क्या होगा? आप अपना ना रिजीम स्विच नहीं कर पाएंगे। जैसे कि आप जानते होंगे ओल्ड रिजीम है, न्यू रिजीम है। अगर आपको अपनी ओल्ड रिजीम में ITR को फाइल करना है तो 31 जुलाई तक ही आप अपनी ITR को फाइल कर सकते हो। उसके बाद सिर्फ और सिर्फ न्यू रिजीम का ऑप्शन रहेगा, ठीक है। अगर किसी का एफ एंड ओ का लॉसेज है, अगर आप कोई भी क्रिप्टो वगैरह में डील करते हैं और लॉस आ रहा है, आपका कोई बिजनेस लॉस है, तो उसको कैरी फॉरवर्ड नहीं कर पाएंगे बाद में, ठीक है। फिर है कि आपको जो income tax का रिफंड आता है ना, जैसे कि अभी लोगों को बहुत क्यूरियोसिटी हो रही है कि मेरा रिफंड नहीं आया, रिफंड नहीं आया, तो उस पर क्या होता है, आपका इंटरेस्ट लग के आता है। तो अगर आपका ITR आप बाद में फाइल करेंगे तो उस पर इंटरेस्ट भी नहीं आएगा। तीसरा, आपका सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको ना पेनल्टी देनी पड़ेगी, रुपीज वन थाउजेंड और रुपीज फाइव थाउजेंड की पेनल्टी लगती है। फाइव थाउजेंड कब लगती है? जब आपकी जो है आपकी पांच लाख से ऊपर की income हो जाती है और पांच लाख रुपए तक की income पे एक लाख रुपए की, एक हजार रुपए की पेनल्टी लगती है, ठीक है। प्लस में आपको एक परसेंट का इंटरेस्ट भी देना पड़ता है अगर आपकी कोई भी टैक्स लायबिलिटी बनती है तो, ठीक है। फिर है आपका, आप डिडक्शन भी कोई क्लेम नहीं कर पाएंगे। जैसे कि आप जानते होंगे new tax regime में सिर्फ एक डिडक्शन आपको मिलती है एटी डबल सी डी की, ठीक है। उसके अलावा उसमें new tax regime में कोई डिडक्शन नहीं मिलती। अगर आपने एटी सी, एटी डी इन सब की डिडक्शन लेनी है तो आपको इकतीस जुलाई तक ही अपनी ITR को फाइल कर लेना है। चलो, अब ये तो हो गई प्रॉब्लम, अब सोल्यूशन क्या है, क्योंकि आज ही इकतीस जुलाई है, अब क्या करें? तो आपको क्या करना है, अगर आपके पास डिटेल्स नहीं है सारी तो अपनी ITR को अभी फाइल कर दो। क्या करो, आप अपनी ITR को जो इन्फॉर्मेशन है वो डाल दो, उसके बाद आपको बाद में आप रिवाइज कर सकते हैं। रिवाइज ITR की जो ड्यू डेट होती है वो आप इकतीस दिसंबर तक आप कर सकते हैं।
उसमें कोई आपको दिक्कत नहीं होगी। दूसरा क्या है, काफ़ी लोगों को ये टेंशन हो रही है कि मेरा डिफेक्टिव का नोटिस आया हुआ है और 31 जुलाई तक अगर मैं रिप्लाई नहीं फाइल करूंगा तो क्या मेरी रिटर्न है वो कैंसिल हो जाएगी? नहीं, ऐसा नहीं है। डिफेक्टिव की जो ड्यू डेट होती है, जो नोटिस में लिखी हुई है, सपोज 5 अगस्त तक की ड्यू डेट है तो 5 अगस्त होगी उसकी, ठीक है। उसके लिए ऐसा नहीं है कि आप 31 जुलाई को ही डिफेक्टिव के नोटिस का रिप्लाई करोगे। तो यही सब है आपके ITR एक्सटेंशन से रिलेटेड। अगर अभी भी आपने ITR नहीं फाइल करी है और आप हमसे कराना चाहते हो तो आप नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। जरूर हम आज के आज ही हम आपकी ITR को फाइल कर देंगे। दूसरा, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे और यूजफुल लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को जो सब्सक्राइब कर लेना ऐसी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए। दूसरा, Telegram और व्हाट्सएप का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, फटाफट से जाके ज्वाइन कर लो। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।